हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो देसी गुलाब की कटिंग पर है। गुलाब की कटिंग में सिर्फ देसी गुलाब की ही कटिंग लगती है। हाइब्रिड या इंग्लिश गुलाब को जंगली गुलाब के ऊपर ग्राफ्ट किया जाता है। इस वीडियो में आपको कटिंग लगाने से लेकर अपडेट रिजल्ट तक पूरा कंप्लीट वीडियो देखने को मिलेगा। और गुलाब की कटिंग में आपको कौन सी एक मेन गलती नहीं करनी है वो आपको वीडियो के एंड में जानने व देखने को मिलेगा, जो कि बिगनर्स के द्वारा सबसे ज़्यादा किया जाता है और उस गलती की वजह से गुलाब की कटिंग सक्सेस होते होते रह जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको सेमी हार्डवुड cuttings लेना है। जैसा आप इस वीडियो में देख रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा नया और बहुत ज़्यादा पुराना जो कि ब्राउन कलर का होता है, दोनों ही कटिंग्स को आपको नहीं लेना है। आपको ठीक इसी तरह का कटिंग सेमी हार्डवुड वाला जो ग्रीन सा और न्यू ग्रोथ स्टार्ट करने की स्थिति में हो और मोटाई लगभग पेंसिल के जैसी होनी चाहिए। थोड़ा उन्नीस बीस चल जाएगा, पर कोशिश करना है आपको इसी तरह की कटिंग लेने की। इसके बाद कटिंग को आपको पैंतालीस डिग्री के एंगल में तिरछा कट करना है। तिरछा कट करने पर कटिंग का बॉटम पार्ट मिट्टी के ज़्यादा से ज़्यादा कांटेक्ट में होने की वजह से सक्सेस रिजल्ट ज़्यादा आता है। कटिंग्स को सिकेटियर से कट करने के बावजूद आपको किसी पेपर कटर वगैरह से एक शार्प कट करना है, क्योंकि कटिंग्स अगर फ्रेश रहता है तो आपको रूटिंग हार्मोन वगैरह की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कटिंग को लगने के लिए उसमें शार्प कट लगा होना सबसे ज़रूरी है। ऐसा नहीं होने पर रूटिंग हार्मोन यूज करने पर भी आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। इसके अलावा कटिंग की लंबाई भी आपको बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है, छः सात इंच तक की ही कटिंग आपको लेनी है। और मीडिया में आपको बिल्कुल फ्रेश मिट्टी लेनी है और इसमें आपको कोई भी खाद वगैरह ऐड नहीं करना है। कटिंग लगाने के लिए आप कई तरह की मीडिया यूज कर सकते हैं, जिसमें नॉर्मल मिट्टी, वेल्डन मिट्टी या फिर सिर्फ सैंड मीडिया, सभी में कटिंग लग जाती है। यहाँ तक कि चिकनी मिट्टी में भी कटिंग लग जाती है। आप जो गुलाब नर्सरी से लाते हैं उसमें आपने देखा होगा वो चिकनी मिट्टी में ही लगा होता है, क्योंकि नर्सरी वाले जंगली गुलाब की कटिंग चिकनी मिट्टी में ग्रो करके फिर उसमें ग्राफ्ट करते हैं। देखिए, गुलाब की कटिंग मीडिया की वजह से कम, खाद ऐड करने की वजह से ज़्यादा फेल होते हैं। इसलिए आपको कटिंग के चल जाने के बाद ही खाद वगैरह को ऐड करना है। इसके बाद हमें कटिंग को ढाई से तीन इंच तक गहरा मिट्टी में दबाना है। कटिंग मजबूती से स्टैंड रहेगा और नहीं हिलेगा तभी उसमें रूटिंग स्टार्ट होगी। दोस्तों, कटिंग हमारा लग चुका है, अब इसमें वाटरिंग करेंगे। इसके बाद मैं इसे प्लास्टिक बोतल से भी कवर करने वाला हूं, क्योंकि अधिक ठंड में कटिंग लगाने पर शूटिंग स्टार्ट होने में उसमें काफ़ी लंबा टाइम लग जाता है, जबकि प्लास्टिक बोतल से ढकने पर अंदर का टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी बहुत हद तक बढ़ जाता है। लेकिन अगर आप अभी फरवरी मार्च में कटिंग लगाते हैं तो आपको ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
दोस्तों, कटिंग को लगे हुए बारह दिन हो चुके हैं और मुझे बाहर से ही हल्की हल्की ग्रोथ भी दिखने लगी है, इसलिए अब मैं प्लास्टिक बोतल को हटा लूँगा, क्योंकि शूट्स आने पर भी बोतल नहीं हटाने पर सारे शूट्स गल जाते हैं ज़रूरत से ज़्यादा ह्यूमिडिटी होने की वजह से। इसके बाद अब इसे पार्शियल शेड में रखेंगे। एक या दो दिनों के बाद ही डायरेक्ट सनलाइट में रखना है, क्योंकि बोतल को हमने अभी अभी हटाया है, इसलिए सारे कटिंग्स थोड़े बहुत सोख में अभी ज़रूर होंगे। इसके बाद ये पंद्रह दिनों का अपडेट है। इसमें अब पत्तियां भी आनी शुरू हो गई हैं। इसकी एक बार हल्की हल्की गुड़ाई कर लेंगे, फिर इसे डायरेक्ट सनलाइट में रखेंगे। इसके बाद दोस्तों यह फाइनल अड़तीस दिनों का अपडेट मैं आपको शो कर रहा हूँ। इसमें आपको लग रहा होगा कि इसमें अभी काफ़ी अच्छी रूटिंग हुई होगी, पर ऐसा नहीं है। गुलाब की कटिंग में पत्ते पहले आते हैं और रूट्स बाद में बनते हैं। फिर भी मैं सारे कटिंग्स को निकाल कर आपको दिखाऊंगा, क्योंकि मेरी आज की वीडियो का मेन मकसद भी यही है। और यहीं पर खासकर बिगनर्स के द्वारा गलती की जाती है, क्योंकि उन्हें लगता है यह रिपोर्ट के लिए रेडी हो चुका है, लेकिन जब वे कटिंग्स को बाहर निकालते हैं तो उनमें रूट्स होते ही नहीं हैं। फिर उन्हीं कटिंग्स को दोबारा लगाने पर वो सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। लेकिन जो पुराने गार्डनर्स होते हैं उन्हें यह बात डेफिनेटली पता होता है। हालांकि मेरी चार कटिंग्स बर्बाद हो चुकी हैं, पर मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैंने और भी कई सारी कटिंग्स गुलाब की ग्रो की हुई है, जिसका वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये वीडियो बनाना मुझे मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए ज़रूरी भी लगा, ताकि उनके द्वारा ये गलती यहाँ पर ना हो। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thanks for watching.